हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो आज की रीडिंग जो है हमारी रहने वाली है, देखेंगे हम आज की इस रीडिंग में कि क्या आपके पर्सन आपसे बात नहीं करना चाहते हैं, यही हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो ये हमारा रीडिंग का आज का टॉपिक है कि KYA WO AAPSE BAAT NAHI KARNA CHAHTE HAIN। ठीक, तो रीडिंग का टॉपिक आप समझ गए हो। चलो स्टार्ट करते हैं आज का रीडिंग अपना, देखते हैं। साथ ही बता दूं कि जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव है, सो इस बात का ख्याल रखना है। और जिनको भी मुझसे personal reading लेनी है, चाहे Tarot reading लेनी है या फिर कुंडली रीडिंग लेनी है, दिए गए WhatsApp नंबर पे आप लोग कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवा सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये रीडिंग। और हाँ, ब्रेसलेट, ब्रेसलेट की बुकिंग लगातार चल रही है। ये आपकी हीलिंग करेगा, आपके जॉब, आपके करियर के लिए है। ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है कि, दिख रहा है कह रही हूँ <laughs> ये जॉब आपके करियर के लिए है, आपकी हीलिंग करेगा। ठीक है, आपके हार्ट चक्रा के ब्लॉकेजेस को ये ये जो है दूर करेगा और आपका जो है जॉब है, आपका करियर है, नज़र लगती है आपको, निगेटिविटी है, तो यहाँ पे जो है ना ये आपको प्रोटेक्ट करेगा, आपके प्रोटेक्शन के लिए ये। ठीक है, और ये जो ब्रेसलेट है आपकी लव लाइफ के लिए है, चलो रिलेशनशिप के लिए है ये। तो ज़्यादा वक्त ना गंवाते हुए हम रीडिंग को स्टार्ट करेंगे, इसलिए मैं कार्ड्स निकालती हूँ। देखते हैं कि KYA WO AAPSE BAAT NAHI KARNA CHAHTE HAIN। तो देखते हैं कि अभी उनकी स्थिति क्या है। ठीक है, करंट सिचुएशन उनकी क्या है, क्या फील हो रहा है। ठीक, प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए एंजल्स, यूनिवर्स एंसेस्टर्स, प्लीज़ गाइड कीजिए। चलो कार्ड्स निकालते हैं, देखते हैं। और प्लीज़ अगर आपको रीडिंग करवानी है तो सिर्फ मैसेज कीजिए, कॉल बिल्कुल भी मत कीजिए, क्योंकि कॉल करेंगे आपका टाइम वेस्ट होगा, है ना। बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं, ट्रिकरी। सो आपके जो पार्टनर हैं काफ़ी ज़्यादा माइंड लगाते हैं आपके साथ, कभी-कभी ये माइंड गेम खेलते हैं। आपको ऐसा लगता है ना, आपको फील आता है ना कि हाँ ये पर्सन कहीं हद तक आ, मेरे साथ गेम खेलने की कोशिश कर रहा है, या ये पर्सन चाहता क्या है। ठीक है, आपको कभी-कभी आपके पर्सन का बिहेवियर इतना ज़्यादा रूड लगता है, इतना ज़्यादा ऑड लगता है कि लगता है कि हाँ क्या कर रहा है ये, क्या इनकी इसकी इंटेंशन क्या है। ठीक है, तो आपको कहीं ना कहीं ऐसा फील होता है, आपको लगता है कि आ, क्या ये राइट है मेरे लिए, आप खुद भी जो है ना सोच में पड़ जाते हो कि क्या ये राइट है आपके लिए या फिर नहीं है, ठीक। यहाँ पे ये पर्सन का मुझे लग, मुझे नज़र आता है कि काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेटिंग भी हो सकते हैं आपके पर्सन, आपको काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेट भी करते हैं ये पर्सन। मुझे इनकी एनर्जी यही दिखती है जैसे कि काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेट करते हैं, ठीक है। ये पर्सन जो है दिखता है जैसे कि अपने आप को बचाने के लिए ये कुछ भी, ठीक है, कुछ भी बता देते हैं। जब भी आप इनके साथ रिलेशनशिप में आते हो, नहीं आते हो, जब भी नहीं रहते हो और जब भी ये पर्सन आते हैं तो जो है ना ये आपको कुछ ना कुछ ऐसा ड्रामा क्रिएट कर देते हैं, ठीक है। ये जो है ना आपके पर्सन जो है ना काफ़ी मैनिपुलेटिंग पर्सन है, आपको काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेट करते होंगे, ठीक। अपने बातों में ले लेना बड़ी आसानी से ये पर्सन करते होंगे और ये आपके साथ ही नहीं, ये दूसरों के साथ भी करते होंगे, ठीक है। तो कुछ लोगों का नेचर होता है, आपने क्या गौर किया होगा, नहीं किया होगा, लेकिन आप गौर करना, ठीक है। चलो देखते हैं कार्ड्स। ये पर्सन को मुझे ये भी नज़र आ रहा है कि इस पर्सन को खुद कोई और मैनिपुलेट कर रहा है, खुद ही जो है ना इनको कोई मैनिपुलेट कर रहा है आपके पर्सन को, जो भी है, बट यहाँ पे है, दिख रहा है कि हाँ मैनिपुलेट हो रहा है, आपके पर्सन को मैनिपुलेट किया जा रहा है। ये पर्सन किसी और को भी मैनिपुलेट करते हैं, लेकिन इनको अभी जो है ना मैनिपुलेट किया जा रहा है, ठीक है। वैनिटी का कार्ड है, रिन्यूअल का कार्ड है, Immortality, recovery, confusion. Okay, so cards आपको दिख रहे हैं अच्छे से। हम्म, तो देख लो कार्ड्स की एनर्जी क्या मुझे बता रही है। आपके कार्ड्स की एनर्जी क्लियरली मुझे बता रही है कि आपके जो पार्टनर हैं, मैंने पहले भी कहा कि आपके पर्सन दूसरों की बातों में आ जाते हैं और दूसरों को काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेट करते हैं। सो अगेन मुझे यही एनर्जी नज़र आ रही है कि आपके जो पर्सन हैं, मैं इनको ये देख पा रही हूँ कि ये पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे हैं, राइट। तो आपके पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे हैं तो ये पर्सन जो है ना दूसरों की बातों में आ रहे हैं, ठीक है। गोल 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 इनको घुमाया जा रहा है आपके पर्सन को, और आपके पर्सन काफ़ी हद तक अपने आप को कहते हैं ना कि इस तरीके से जहर घोल देना कि फिर से रिलेशनशिप में मिठास ना आ पाए, ठीक। तो यहाँ पे ये पर्सन को जो है ना इस तरीके से मैनिपुलेट किया गया है कि ये पर्सन काफ़ी हद तक जो है ना आपके खिलाफ ये हो गए थे, ठीक है, यहाँ पे हो गए थे ये पर्सन। और दिखता है कि ये पर्सन के अंदर आपको लेकर के कॉन्फिडेंस नहीं था। ये पर्सन खुद ही डाउट में थे कि हाँ आप वैसे हो, नहीं हो, क्या हो, कैसे हो, ठीक। तो ये पर्सन जो है ना कहीं हद तक मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन की फीलिंग्स ऐसी हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। ये पर्सन ने आपके ऊपर बहुत बहुत ज़्यादा भरोसा किया है, बहुत ज़्यादा विश्वास किया है, लेकिन आप दोनों के बीच में मैनिपुलेट हुआ, ठीक है। आपके पर्सन को कोई मैनिपुलेट किया, ठीक। और ये पर्सन जो है ना आपकी लाइफ में यहाँ पे वही है कि मैनिपुलेट हुए हैं और उसके बाद से ये दूसरों की बातें सुन रहे हैं, जिसकी वजह से आपके पर्सन को अपने अंदर ही, ठीक है, यहाँ पे सेल्फ डाउट आ रहा है। ये पर्सन ही खुद जो है समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या है ये, है क्या, ये मेरे साथ हो क्यों रहा है, ये मेरे साथ ऐसा कैसे हो सकता है। आपके पर्सन ये भी सोचते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। इनकी एनर्जी कुछ इस तरीके से है कि ये पर्सन को डर लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे रिकवरी का भी कार्ड है मेरे पास, ये तो ये दिख रहा है कि हाँ आपके पर्सन को जो है ना काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है अपने सिचुएशंस या फिर आपसे बात करने में ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा डर रहे हैं। इनके अंदर कुछ ऐसी सिचुएशंस बैठा दी गई हैं, कहते हैं ना कि हाँ इस तरीके से डरा देना, धमका देना कि हाँ आपके पर्सन खुद ही आपको कॉल ना करे, तो इस तरीके से आपके पर्सन को मैनिपुलेट किया गया हो। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पर्सन को मैनिपुलेट बहुत अच्छे तरीके से किया गया है और आपके पर्सन को इसी वजह से डर लग रहा है, ठीक है। ये पर्सन हालांकि काफ़ी पेनफुल सिचुएशन में है, ये भी दिख रहा है, बहुत ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन है इनकी, ठीक। यहाँ पे कन्फ्यूज़न भी है, तो कन्फ्यूज़न तो आपको पता ही है, कन्फ्यूज़न में रहेंगे तो इनको क्लैरिटी कभी मिलने वाली है नहीं। तो यहाँ पे ये पर्सन जो है ना आउटकम को लेकर के काफ़ी ज़्यादा सोचते हुए नज़र आ रहे हैं कि आउटकम इस रिलेशनशिप का क्या होगा, कैसे होगा, रिलेशनशिप जो है आगे बढ़ पाएगा, नहीं बढ़ पाएगा, क्या होगा ईश्वर जाने, है ना। तो ये पर्सन कहीं हद तक काफ़ी ज़्यादा इस तरीके से मैनिपुलेट हो चुके हैं कि ये खुद पे भी भरोसा नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे न्यू बिगनिंग का मुझे नज़र आ रहा है, ये पर्सन अपने पास्ट को भूलना चाहते हैं, ठीक है। अपने पास्ट की वजह से अपना प्रेजेंट भी जो है ना ये पर्सन बर्बाद कर रहे हैं। इस पर्सन का ऐसा दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन पास्ट की चीज़ों को याद कर कर के अपना फ्यूचर भी बर्बाद कर लेंगे, ठीक, ऐसा दिख रहा है कि। लेकिन ये पर्सन जो है ना बैलेंस करने के बारे में भी सोचते हुए नज़र आ रहे हैं। आपके साथ कनेक्शन में ना हो करके ये पर्सन की एनर्जी मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन तो न्यू बिगनिंग रिन्यूअल का कार्ड है। देखो जो भी पीछे चीज़ें हुई हैं, पास्ट जो भी चीज़ें हुई हैं, ठीक है, इस चीज़ को आपके पर्सन भूलना चाहते हैं और ये पर्सन भूलेंगे भी। मुझे नज़र आ रहा है कि ये पर्सन भूलेंगे भी और बहुत जल्दी जो है ना ये पर्सन भूल करके आपकी तरफ आगे भी बढ़ेंगे, ठीक। यहाँ पे आपकी एनर्जी के अनुसार से, आपके पर्सन की एनर्जी के अनुसार से दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना कन्फ्यूज़न को ख़त्म करेंगे, ठीक है। आपसे पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे हैं तो ये पर्सन की यहाँ पे ये दिख रही है कि हाँ ये पर्सन किसी और प्रॉब्लम में भी फंसे हुए हैं, ठीक। सो चलो देख लेते हैं फाइनली कि आपके पर्सन आपसे बात करना भी चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। सो Tarot कार्ड से भी देख लेते हैं।
प्लीज़ गाइड कीजिए एंजल्स, प्लीज़ गाइड कीजिए। ओके, चलो कार्ड्स देखते हैं कि क्या क्या कार्ड्स आए हैं। बॉटम ऑफ द डेक भी देख लेते हैं। प्रिंसेस ऑफ वैंड्स, हम्म, काफ़ी पैशनेट तो दिख रहे हैं आपसे बात करने के लिए पर्सन। एरीज लियो सैज आपके पर्सन का साइन है। काफ़ी ज़्यादा पैशनेट यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है ये पर्सन कि बात करने की चाहत बहुत है। ऐसा नहीं है कि ये पर्सन बात नहीं करना चाहते हैं या आपसे दूर दूर भागना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है ना कि ये पर्सन के अंदर पैशन है आपको लेकर के, एकदम से पूरी तरीके से ये पर्सन मुझे पैशनेट नज़र आ रहे हैं। मुझे तो यहाँ पे क्लियरली नज़र आ रहा है कि ये पर्सन की चाहत है बहुत। आपके बाल बहुत खूबसूरत से हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं आपके बाल, ठीक है। मेरे भी बहुत लंबे लंबे बाल हैं। <laughs> इन बालों को मैं देखती हूँ तो मेरे अपने बाल जो है ना, आ, याद आते कि अरे <laughs> चलो यहाँ पे द, द फर्टिलिटी का कार्ड है, eight of cups, the fool, four of wands, strength. Sign मैंने आपको बताया एरीज लियो सैज, ठीक है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसेस और टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन, ठीक है। तो यहाँ पे इतने साइन मेरे पास अवेलेबल है। तो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं कि नहीं। तो देखो क्या है कि आपके पर्सन पीछे की चीज़ों को, पीछे की बातों को भुला करके आगे बढ़ना चाहते हैं। यहाँ पे क्लियर है कि आपके पर्सन आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक। यहाँ पे ऐसा बिल्कुल भी नज़र नहीं आता है कि ये पर्सन, अ, जो है, अ, बैक जाना चाहते हैं, ठीक है। तो, अ, यहाँ पे मुझे यहाँ यही नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन न्यू बिगनिंग तो चाहते हैं आपके साथ, ठीक है। यहाँ पे, अ, दिखता है कि न्यू बिगनिंग करना है इस पर्सन को और न्यू बिगनिंग बहुत अच्छे तरीके से इनको करना है, मैं यही देख पा रही हूँ। और और आ, मुझे आ, कार्ड ये भी बता रहे हैं कि आपके जो पर्सन हैं अपने आप को काफ़ी हद तक ये पर्सन कंट्रोल करते हुए नज़र आ रहा है। जैसे कि ये पर्सन को जो है ना आपको लेकर के इस पर्सन के दिल में या फिर कहें तो इनकी इमोशंस इतनी ज़्यादा है आपको लेकर के, जैसे कि ये पर्सन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा पैशनेट हैं, काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। आपको यहाँ पे फर्टिलिटी का कार्ड है, एकदम से आपके साथ इनको एक डिवाइन कनेक्शन महसूस होता है, एक एक कंफर्टेबल जोन महसूस होता है आपके साथ। जब भी ये पर्सन होते हैं तो आपके साथ इनको बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। ये पर्सन बहुत अपने आप को स्ट्रेंथफुल मानते हैं और ये पर्सन को ऐसा भी दिखता है जैसे कि फोर ऑफ वैंड्स की एनर्जी में मुझे नज़र आ रहे हैं ये पर्सन। ऐसा दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है ना बहुत आ, ये कमिटमेंट देना चाहते हैं, ठीक है, कमिटमेंट देना चाहते हैं आपके पार्टनर। यहाँ पे एट ऑफ कप्स की भले ही एनर्जी है, यहाँ ये पर्सन मूव ऑन कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं अपनी लाइफ में, लेकिन नहीं, ये पर्सन ने आगे बढ़ कर के देख लिया कि अपना प्यार उस टाइम इन्होंने छोड़ दिया था, आपसे अपना कनेक्शन जो है ना तोड़ लिया था इस पर्सन ने काफ़ी मैनिपुलेट होकर के। तो अब जो है ना ये पर्सन को नहीं, अब ये पर्सन को इस एनर्जी से बाहर निकलना है, ठीक है। एट ऑफ कप्स की एनर्जी से बाहर निकल के यहाँ पे the fool की एनर्जी में आना है, यानी कि ईश्वर के ऊपर सब सौंप देना है इस पर्सन को, और ईश्वर के सौंप करके यहाँ पे ये पर्सन को आगे बढ़ना है। मैं तो स्ट्रेंथ बहुत ही पावर है इस पर्सन के अंदर, बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग पर्सन है ये पर्सन। ये पर्सन आपको भी बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल करते होंगे। यहाँ पे दिखता है जैसे कि आपको कोई एक्शन ही लेना है, आपको कोई बात ही करनी है तो एक बार बोल देते हूँ कि हाँ अभी नहीं, बाद में बात करते हैं, तो उस टाइम वो बात नहीं कर सकते, क्योंकि इनकी पावर वही है कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा कंट्रोलिंग है, अपने माइंड पे, अपने दिल पे बहुत अच्छे से कंट्रोल करना जानते हैं। और ये पर्सन जो है ना आपसे बात करना चाहते हैं। फोर ऑफ वैंड्स का कार्ड है, क्लियर है, सक्सेस का कार्ड है, हैप्पीनेस, यहाँ पे फैमिली का कार्ड, मुझे यहाँ पे यही नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन एकदम डिवाइन कनेक्शन के ऊपर डिपेंड है ये पर्सन। डिवाइन कनेक्शन, ये पर्सन सोच रहे हैं कि डिवाइन ने अगर लिखा है हम दोनों का कनेक्शन तो हम दोनों ज़रूर मिलेंगे, हम दोनों जो है ना एक दूसरे से एकदम करीब ज़रूर आएंगे, हम दोनों एक दूसरे के ज़रूर होंगे, ठीक है। मुझे तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके जो पर्सन है बहुत अच्छी सी एनर्जी में है कि हाँ आपके पर्सन आपको लेकर के इतना ज़्यादा सोचते हैं और आपके पास ही आने के बारे में सोचते हैं, ठीक। यहाँ पे किसी और के साथ जाने के बारे में तो थिंकिंग मुझे नज़र नहीं आ रही है, दिखता है कि आपके पर्सन आपके करीब आना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ की एनर्जी ऐसी ही मुझे नज़र आ रही है, ठीक। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है फ़िलहाल आप सबके लिए, ठीक है। तो आपके पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं और ये पर्सन जल्दी ही बात करेंगे, four days four weeks four month में आपके पर्सन मुझे बात करते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। तो ये रही आपकी रीडिंग, मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में।
Bye bye.